कांग्रेस की राष्ट्रीय महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा प्रचार के अंतिम दिन हरियाणा पहुंचे। उन्होंने सिरसा में एक रोड शो किया। हालांकि यह रोड शो आधे रास्ते में ही खत्म हो गया। इस रोड शो में सिरसा से उम्मीदवार कुमारी सैलजा और भिवानी-महेंद्रगढ़ से टिकट कटने से नाराज विधायक किरण चौधरी भी उनके साथ नजर आई। इसके बाद प्रियंका गांधी पानीपत पहुंची, जहां उन्होंने न्याय संकल्प रैली को संबोधित किया। यहां पर उन्होंने करनाल लोकसभा सीट से कांग्रेस को उम्मीदवार दिव्यांशु बुद्धिराजा के लिए प्रचार किया। प्रियंका गांधी ने रोड शो के बाद मीडिया से बात करते हुए कहा, हरियाणा में भाजपा के खिलाफ एक लहर है, पूरे देश में एक अंडर करंट है, लोग थक गए हैं इनकी राजनीति से। ये सत्ता की राजनीति करते हैं, सत्ता के लिए कुछ भी कर सकते हैं। ये जनता को नकारने वाली राजनीति है। देश में बेरोजगारी बहुत हो चुकी है, महंगाई बहुत हो चुकी है, लोग थक चुके हैं और बदलाव आएगा। प्रियंका गांधी ने अपने भाषण में जोर देकर कहा, मैं तो आधी पंजाबन ही हूँ, इसलिए लड़ती हूँ। आपने कहा कि ईडी के समय में लड़ी, मेरे अंदर पंजाब का जज्बा है, यह महाभारत की धरती है। यहाँ धर्म की लड़ाई लड़ी गई, यहाँ चाहे खेल का मैदान हो, जंग का मैदान हो, हर जगह हरियाणा के लोग खून पसीना बहाते हैं। मुझे गर्व है कि मैं यहाँ हूँ। प्रियंका गांधी ने किसानों के महत्व पर भी जोर दिया। उन्होंने कहा, देखिए, देश किसानों का देश है, इस देश की आत्मा एक किसान के अंदर बसी हुई है। आज़ादी की लड़ाई से भी, बल्कि उससे पहले से ही देश का किसान आज़ादी के लिए लड़ा है, अपना खून दिया है। इस देश को यदि समझना है तो पहले किसान को समझिए। आप जब खेती करते हैं तो सिर्फ अपने बच्चों के लिए काम नहीं करते, आप पूरे देश के लिए काम करते हैं। इस पूरे देश को आप खिलाते हैं, आप इस देश की रीढ़ की हड्डी हो।